A very good morning to all of you. Welcome back to my judgment series. आज का केस भी एज यूजुअल जो हमने लास्ट केस किए थे, Subramaniam case, Nagaraj case, Prakash Singh case, बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट थी। एंड ये तो आप बहुत जगह कर भी चुके होंगे, criminalisation of the politics. Okay, so यहां पर सीधा सीधा आपको RPA act, representative peoples act 1951, जिसके अलग से प्रोविजंस हैं regarding the disqualification of the member of the parliament और the state legislature. Lily Thompson यहां पे पिटिशनर थी जिन्होंने ये पे केस डाला सो that criminalisation को रोका जा सके। 2014 के जो जनरल इलेक्शंस थे उसमें ये डाटा आया गया कि 34% ऐसे मेंबर्स हैं जिनके खिलाफ क्रिमिनल चार्जेस थे, but still they contested and even won also. And 21% वो मेंबर्स थे जिनके खिलाफ सीरियस क्रिमिनल चार्जेस थे, but still they won. And ये कंक्लूजन भी करा गया कि जो क्रिमिनल बैकग्राउंड वाले मेंबर्स हैं उनके चांसेस 11% थे जीतने के as compare to the normal citizens, normal members. And अभी तक आपको पता होगा सिंपली पहले लोकसभा और राज्यसभा की एक अपनी अपनी कंडीशंस हैं, that is 25 years, that is 30 years age, no office of profit, no anti defection law, defection से बाहर हो, अनसाउंड माइंड, ठीक है, इन सब से आप डिस्क्वालीफाई किए जा सकते हैं। एंड डिस्क्वालिफिकेशन के लिए जो फाइनल वो है कंसेंट है वो इलेक्शन कमीशन से ली जाएगी with the high court. High court यहां पर इलेक्शन कमीशन से फाइनली एक से लेगा, कंसिडरेशन लेगा एंड डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। इसके अलावा कुछ कुछ प्रोविजन हमारे पास रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 में दिए गए हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी को 2 साल से ज्यादा अगर कोई कन्विक्ट हो जाता है, कन्विक्ट मतलब वो पकड़ा गया एंड प्रूव हो गया एंड उसकी जो पनिशमेंट है वो 2 साल से ज्यादा है, तो उसको डिबार कर दिया जाएगा from contesting the election. Okay, so RPA act में बहुत से प्रोविजंस दिए गए हैं जिसमें डिस्क्वालीफाई करा जा सकता है। उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है हमारे पास ये 2 साल से ज्यादा इंप्रिजनमेंट का। एंड अब यहां पर एक सेक्शन ऐड करी गई, सेक्शन थी सेक्शन 8 ऑफ द आरपीए, जिसमें यह कहा जाता है कि अगर किसी के खिलाफ ट्रायल, फॉर एग्जाम्पल पहले यह था कि अगर किसी के खिलाफ ट्रायल चल रही है, अभी स्टार्ट हुई है, तो आप उसको डिबार नहीं कर सकते हैं। ओके, पहली कंडीशन तो ये। सेकंड कंडीशन ये कहा गया कि ओके अगर वो कन्विक्ट भी हो गया है तो उसको 3 मंथ दिए जाएं हायर कोर्ट में अपील करने के लिए, and in the 3 months in this gap cooling period में वो इलेक्शन दोबारा से लड़ सकता है। अब यहां पर एक क्लॉज ये भी आ, आया गया कि शायद ऑपोजिशन की तरफ से या कोई इनकी इमेज को टार्निश करने के लिए इनके ऊपर फॉल्स चार्जेस भी लगा सकता है। सो, यहाँ पर सेक्शन 8 में एक छोटी सी जो कूल ऑफ पीरियड है 3 मंथ्स का दिया गया एंड इसी को चैलेंज किया गया लिली थॉमसन ने, जिसको इसको चैलेंज करा एंड कहा कि ये तो सीधा सीधा आर्टिकल 14 राइट टू इक्वालिटी, जहाँ पर आप मेंबर्स को और सिटीजन्स को यहाँ पर डिफरेंशियल ट्रीटमेंट दे रहे हैं, बिकॉज 3 महीने के अंदर हो सकता है कि वो दोबारा से एमपी बनकर आ जाए एंड उसके बाद उसके साथ डिफरेंशियल ट्रीटमेंट करा जाए। तो साफ-साफ आप यहाँ पर कर रहे हैं। तो लिली थॉमसन की डिमांड रखी गई यहाँ पर कि जो भी यहाँ पर सेक्शन 8 में 4 एंड इसमें भी क्लॉज 4 कि जिसके खिलाफ भी ट्रायल चलनी स्टार्ट हो गई है, कन्विक्शन हो गई है, उसको ऑन द स्पॉट उसी दिन से हटा दिया जाए, उसके बाद उसको डीबार कर दिया जाए। अब तक जो हो गया सो हो गया, इसको रेट्रोस्पेक्टिवली ना लगाया जाए, इसको प्रोस्पेक्टिव तरीके से लगाया जाए। डेट मींस 2013 जजमेंट जब आई उसके बाद से इसको लगाया जाए। ऑल दो बाद में कपिल सिब्बल जब लॉ मिनिस्टर थे इसको चैलेंज करा गया, इसको ओवररूल करने के लिए एज यूजुअल पार्लियामेंट ने एक खेल खेला और कहा 90 डेज का कूल ऑफ पीरियड दिया जाए सो डैट कोई फॉल्स चार्जेस ना लगाए, बट उसको नहीं माना गया। राज्यसभा में एक फ्यूरोर क्रिएट हो गया एंड फाइनली ये सस्टेन हुआ लिली थॉमसन का कि अब कोई भी अगर कन्विक्शन हो जाता है, कन्विक्ट हो जाता है, तो उसे 3 मंथ्स का यहाँ पर कूल ऑफ पीरियड नहीं दिया जाएगा एंड उसको उसी टाइम डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, इलेक्शन से नहीं लड़ा, लड़, लड़ पाएगा वो। सो 2005, the same year in which RTI came into an existence, Lily Thompson अपने साथ एडवोकेट सत्यनारायण शुक्ला, सत्यनारायण शुक्ला लखनऊ से एक पिटीशन डालते हैं in the Supreme Court for the purpose of section 8 clause 4 of RPA Act. याद रखना जो प्रोविजन इसके अंदर दिए गए हैं आरपीए के अंदर वो कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है, which protects the convicted politicians against any sort of disqualification from contesting the elections on the grounds of pending appeals again in the appellate courts. As I said कि अगर कोई यहाँ पर कन्विक्ट हो जाता था सेक्शन 8 क्लॉज 4 में, उसको 3 मंथ का यहाँ पर कूलिंग पीरियड दिया जाता था और कहा जाता था तीन मिनट, 3 मंथ में आप हायर कोर्ट में अपने आप को अपील कर सकते हैं। Although the, the petition filed by the petitioners rejected at the first attempt, but several after 9 years ये फाइनली 2013 में ए के पटनायक, एस जे मुखोपाध्याय ने एक वर्डिक्ट को पास करा, लैंडमार्क जजमेंट ही थी, बिकॉज ये उसके बाद कोशिश भी करी गई पार्लियामेंट की तरफ से चेंज करने की, बट चेंज नहीं हुई। The main arguments which have been offered from the side of the petitioners at that is, if the constitution does not allow parliament to enact laws on the particular subject matter, अगर कॉन्स्टिट्यूशन पार्लियामेंट को अलाउ नहीं कर रहा है, ये प्रोविजन भी आया गया कि ये स्टेट लिस्ट, ये यूनियन की लिस्ट में नहीं आता है, then parliament does not have a right to go further with enacting such law. तो पार्लियामेंट उसके उस चीज के ऊपर लॉ बनाने के लिए फर्दर आगे ना जाए अगर पार्लियामेंट के पास पावर नहीं है। We have 102 article, 191 आर्टिकल 102 और 191 यहां पर हमारे पास डिस्क्वालिफिकेशन जो है उसके क्लॉज बताते हैं of the MLAs and MPs कि किस ग्राउंड्स पे उनको डिस्क्वालीफाई किया जाएगा। So Article 102, 191, which talks about the conditions for the disqualification of membership from the House of the Parliament or the Assembly respectively, does not give power to the Parliament as well as the state legislature to enact any such law. यहां पर कहा गया है कि जो इलेक्शन कमीशन है वो कोर्ट के साथ मिलकर डिसीजन बताएगा कि डिस्क्वालीफाई करना है कि नहीं करना है। वो डिस्क्वालीफाई किस ग्राउंड्स में होंगे वो आर्टिकल 102 क्लॉज 1 सब क्लॉज ई और 191 clause A sub clause E में दिया हुआ है। So therefore, the parliament does not have the competence to enact section 8(4 after considering the provisions of article 101, 102 and 191 of the constitution. Article 191 क्या कहता है? It provide the same thing about the MLAs. जो 102 MPs के बारे में कह रहा है वो 191 MLAs के बारे में कह रहा है। After closely studying, it can be concluded that neither of these two articles gives the parliament the competence to pass a law that in, in fact protects the member of the current MP or MLA even after being convicted of the criminal offense. तो यहां पर ये पार नहीं दे रहा है पार्लियामेंट को कि अगर कोई क्रिमिनल ऑफेंस में कन्विक्ट हो चुका है तो। Section 8(4 does exactly, exactly that, does exactly that it is beyond which parliament is constitutional competent to do what it makes is unconstitutional. ये उनकी पार से बाहर है section 8(4। So the argument from the respondent side, जो Union Of India ने कहा कि constitution has given parliament power to declare under what circumstances, किस सर्कमस्टांसेस के अंदर एमपी या एमएलए को डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है अंडर आर्टिकल 191 एंड 102। सो पार्लियामेंट के पास पावर भी है इससे रिलेटेड कुछ रूल्स बनाने के लिए कि किस रूल में किस तरीके से बचाया जाए। अब पार्लियामेंट को ही यहां पर पावर होगी। And such competence comprises within itself the required competence to pass a law that momentarily delay the effect of such disqualification. तो यहां पर सारी पार पार्लियामेंट ने कहा कि हमारे पास है। एंड इसके लिए क्या आर्गुमेंट दिया उन्होंने? उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट के पास कंपिटेंस है to legislate on section 8(4 कि जो एक कूल ऑफ पीरियड दे रहे हैं 3 मंथ्स का under article 246 which is to be read with entry 97 of the list 1 schedule 3 schedule 7। Schedule 7 में हमने करा था state list, union list, concurrent list. उसमें उन्होंने कहा एंट्री नंबर 97 जो है वो पावर देती है पार्लियामेंट के पास to which competence which gives parliament to legislate on section 8(4 of RPA.
And it was contended by the respondent that if the subject matter is not mentioned in any of the three list, मान लो कि कोई तीनों के तीनों लिस्ट में ही वो मैटर नहीं है तो वो ऑटोमेटिकली यूनियन लिस्ट में आ जाता है। एंड यूनियन लिस्ट का मतलब है कि पार्लियामेंट के पास पार होगी। सो, अगर कॉन्स्टिट्यूशन ये क्लियर नहीं था कि क्या पार्लियामेंट के पास पार है या स्टेट के पास पार है, and NT 97 come into force which basically provides that in such a condition the parliament will be capable. Okay, so अगर हमें पता लग रहा है कि तीनों ये जो मैटर है पर्टिकुलर मैटर वो तीनों के तीनों लिस्ट में फॉल नहीं कर रहा है तो वो ऑटोमेटिकली यूनियन लिस्ट के पास चला जाएगा, पार्लियामेंट के पास चला जाएगा उसके ऊपर लॉ बनाने के लिए। However, both the contentions which were raised by the respondents were rejected by the court on the ground that 97 entry will come into force when the constitution is silent on who has the competence to enact a law. 97 की बात तो तब आती है जब कॉन्स्टिट्यूशन साइलेंट हो कि भाई हमें पता ही नहीं है ये कि पावर किसके पास है किसके पास नहीं है। Okay, however the articles 102 and 191 has clearly stated that the parliament has the power to make law on the subject of the disqualification of MP and MLAs. तो MP और MLAs के लिए जो सब्जेक्ट हैं डिस्क्वालिफिकेशन के मैटर, वो कॉन्स्टिट्यूशन में साफ-साफ 102, 191 आर्टिकल में दिए हुए हैं कि पार्लियामेंट के पास पावर है, कंपिटेंस है इसको लिए लॉ बनाने के लिए। Therefore, the Supreme Court has ruled out in the case that as soon as there will be in the conviction of the politician ordered by the court, they will be disqualified immediately from contesting the elections as a member of parliament. Okay, so अभी तक क्या था, उनको 3 मंथ का जो था जिसमें वो हायर कोर्ट में अपील कर सकते थे, वो कैंसिल आउट कर दिया गया। लिली थॉमसन इसलिए ही बड़ी लैंडमार्क जजमेंट है कि इसके बाद अब यहाँ पर अगर कोई भी कन्विक्ट हो जाता है with the imprisonment more than 2 years, वो अब डिस्क्वालीफाई हो जाएगा right from the same date. So this judgment passed by the court means the endless time which was given to filing the appeals and to the appeals were thrown away. जो अपील्स अभी तक कर पा रहे थे, they all were thrown away by this judgment. So यहाँ से जो भी क्रिमिनलाइजेशन ऑफ द पॉलिटिक्स हो रही थी, क्रिमिनल बैकग्राउंड के पॉलिटिशियंस, एमएलए, एमपीज आ रहे थे, उनके लिए बहुत बड़ा झटका मिला यहाँ पर। एंड उनको कहा गया कि अगर आपके ऊपर क्रिमिनल ऑफेंसेस हैं जिसके इंप्रिजनमेंट 2 साल से ज्यादा आप कन्विक्ट हो चुके हैं, तो आप अब इलेक्शंस नहीं लड़ सकते हैं। As suggested by the Law Commission also, any person accused of the crime or the charges which has been framed against him should be debarred from contesting the elections. However, the question which arises is about those complaints which are frivolous that are filed against for defaming them. अब कुछ कंप्लेंट्स ऐसी हो सकती हैं जो उनके खिलाफ लगाई जाएँ टू डिफेम देम, उनको डिफेम करने के लिए, उनकी इमेज टार्निश करने के लिए, राइवलरी के लिए शायद हो सकता है कि कुछ ना कुछ उनके खिलाफ लगाया जाए। सो, यहाँ पर लॉ कमीशन ने साथ-साथ ये भी सवाल उठाया कि ठीक है आप उन्हें डिबार कर दीजिए, बट ये वाला क्लॉज भी ध्यान रखिए।
After years of avoidance, it has been finally given the sign to the government to immediately debar from contesting election convicted person as well as those against whom charges of heinous crime have been framed by the court of law. And ये फाइनली कहा गया कि आप कूल पीरियड ऑफ ना दिया जाए जिनके खिलाफ हीनियस क्राइम में कुछ फ्रेम हो चुका है या फिर जो यहाँ पर कन्विक्ट हो चुके हैं, आप उन्हें एट प्रेजेंट तभी के तभी डिबार कर दीजिए। So apex court in this held that the section 84 is indeed ultra vires to the constitutional provision. ये अपने आप में ही अल्ट्रा वायर है टू द कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन, इसलिए 8(4 को यहाँ पर नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया गया एंड कहा गया कि अब यहाँ पर ये नया रूल जो है डिबार का वो लगेगा। It also accepted the contention of the petitioner that the grounds for disqualification of the members and the candidates, member जो हैं and the candidates are the same, thus the parliament exceeded its power by bringing section 8(4). यहाँ पर जब आपको पता है कि आर्टिकल 14 को ये वायलेट कर रहा है, क्योंकि अगर आप 90 डेज का उन्हें टाइम दे देंगे 3 मंथ्स का जिसमें वो अपील कर कर एमपी बन सकते हैं, तो आप एक कैंडिडेट और मेंबर में डिफरेंशियल ट्रीटमेंट कर रहे हैं जो आर्टिकल 14 को वायलेट कर रहा है, right to equality. So the court observe that the sitting member who have already been benefited, जो सेक्शन 8(4 से ऑलरेडी बेनिफिट हो चुके हैं, दैट मींस ये रेट्रोस्पेक्टिवली नहीं लगेगा, प्रोस्पेक्टिवली लगेगा। कोई भी क्रिमिनल जो भी रिलेटेड केसेस होते हैं वो हर दिन प्रोस्पेक्टिव तरीके से लगते हैं, रेट्रोस्पेक्टिव तरीके से नहीं लग सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आज मैंने कुछ केस करा, उसकी जो पनिशमेंट थी वो थी यहाँ पर 4 साल की जेल, ओके, बट 4 दिन के बाद सुप्रीम कोर्ट ने सेम, सेम ऑफेंस के लिए अब जो जजमेंट सुनाई है ये कहा गया अब फांसी की तन-, सजा मिली जाएगी सेम क्राइम के लिए। तो अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट जो है उसको रेट्रोस्पेक्टिवली नहीं लगा सकती कि जो पीछे से अभी तक जितने हुए हैं उनके ऊपर भी एप्लीकेबल, अदरवाइज सबको ही फांसी मिल जाएगी। तो ये क्रिमिनल जो भी जजमेंट होगी वो prospective, that means from the date of commencement ही लगेगी। सो यहां पर कहा गया, However, if any sitting member of parliament or legislature is convicted by the virtue of subsection 123 of 8, he shall stand disqualified by the virtue of this judgment. अगर अब कोई डिस्क्वालीफाई होता है या अब कोई कन्विक्ट होता है तो आप उसे डिस्क्वालीफाई कर दीजिए right now. Okay, now next point, court ने यह कहा कि जो आर्टिकल 102 है, 191 है, जिसमें disqualification of the members of the parliament and state legislature दिया हुआ है of the constitution, it confer power to the parliament to make a single law which lays down the disqualification of a person who is to be chosen as a member of any house or of the sitting member. यहां पर यह कहा कि आपके पास पावर है इन आर्टिकल्स में एक सिंगल लॉ बनाने के लिए regarding the disqualification of the person. It was held that once a person become disqualified, his seat automatically becomes vacant by 101(3)(a), 193A of the Constitution of India. Hence, con-, Parliament cannot provide a provision to defer the date on which the disqualification will have effect and prevent the member's seat from becoming a vacant on the account of disqualification. यहां पर आप नहीं रोक सकते हैं इसे। तो आपको मैंने एज बताया कि right after this Thomas case, ये केस दोबारा से पार्लियामेंट ने इसको ओवर रूल करने की कोशिश करी और कहा कि आप 90 डेज का कूल ऑफ पीरियड दे दीजिए, बिकॉज बहुत सी फ्रीवोलस और नॉन सीरियस तरीके की यहाँ पर केसेस डलते हैं अगेंस्ट द एमपी और एमएलएज, तो उसके कारण यहाँ पर जो सीरियस कैंडिडेट्स हैं तो कई बार वो इसमें फंस सकते हैं। बट यहाँ पर राज्यसभा में फिरोर हो गया क्योंकि पूरी पब्लिक इसके फेवर में थी एंड सेक्शन 8(4 को यहाँ पर नल एंड वॉइड हटा दिया गया एंड सेक्शन 4 के जो प्रोविजन थे उसको चेंज कर दिया गया और कहा गया कि अब किसी के खिलाफ कन्विक्शन अगर 2 साल से ज्यादा इम्प्रिजनमेंट यहाँ पर हो जाती है, कन्विक्ट मतलब वो डिक्लेयर हो जाता है वो उसकी सजा, तो उसको डिबार कर दिया जाए from the date of the commencement of this judgment. ये रेट्रोस्पेक्टिवली नहीं होगा। सो, यहां से बहुत ही अच्छी जजमेंट क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स के रिगार्डिंग ये आई एंड इसने उसके बाद जो भी क्रिमिनल बैकग्राउंड्स के एमपीजे एमएलए थे उनको रोका from getting entry in the temple of democracy, that is the parliament. So Lily Thompson का एक लैंडमार्क जजमेंट थी जिसमें disqualification of the members of the legislature और असेंबली के बारे में डिस्कशन हुई एंड सेक्शन 8 क्लॉज 4 ऑफ आरपी एक्ट 1951 इसके रिगार्डिंग यहां पर डिस्कशन हुई और कहा गया कि आप अब 3 महीने का जो कूल ऑफ पीरियड आप दे रहे थे अब तक कन्विक्टेड मेंबर्स को, so that they can apply to the appellate court, higher court, उसको हटा दिया जाए and right from the date of the conviction जिस दिन हुई है उसको डिबार कर दिया जाए। So that's all from the Lily Thompson case. जय हिंद टू ऑल।